कि आप सभी को एग्ज़ाम तक वोकैब्स का एक फास्ट एंड क्विक रिवीजन करा देंगे, वही कर रहे, तेज़ी से चलेंगे। और इडियम मैंने इससे पहले आपका एंटोनिम, साइनोनिम्स और आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ऑलरेडी करा दिया अपने न्यू चैनल पे। डेफिनेटली जो भी इस वीडियो पर आए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल पे, एंड कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में आज कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है टू बेल द कैट। अब इसी से आपको देखो इडियम की मैं ट्रिक बता देता हूँ आप सभी को। हमेशा इसका मीनिंग निकलता है, वही इसका मतलब होता है, बस सेम टू सेम जो होता है वो नहीं करना होता, उसके जस्ट एक स्टेप नीचे थोड़ा सा यूनिक टाइप में आप राइट आंसर कर लोगे। टू बेल द कैट, ठीक है, बेल द कैट का राइट मीनिंग क्या होगा? To take lead in danger, मतलब कि खतरा उठाना। तो बेल द कैट मतलब बिल्ली के घंटे मतलब गले में घंटी बजना, तो यही होता है ना, खतरा उठाना बस। और टू मेक अ नॉइस, ऐसा कुछ सेंस ही नहीं निकल रहा। आप पेपर में पता थोड़ा भी अगर आप समझदार हो तो आप अगर नहीं भी लर्न किए हो ना ये वाले, तो आप इसलिए कर लोगे और ये डिफ़िकल्ट नहीं आता। जैसे मैंने बोला ना कि ये वाला जिनको नहीं पता होगा, जो फ्रेशर होंगे या फिर जिन्होंने कभी ये पढ़ा ही नहीं होगा, वो इस पे जाएंगे। To be alert of the enemy, to bell the cat, to be alert of the enemy, जो कि गलत है। To take lead in danger मतलब खतरा मोल लेना, ऐसे आप बोल सकते हो। अगला है to fish in a trouble water, to fish in a troubled water, ठीक है। तो टू का राइट आंसर क्या होगा? To indulge in a evil कौन कौन सी प्रीसियस, ठीक है, किसी परेशानी में फंस जाना, ठीक है, किसी परेशानी में फंस जाना। सो टू का right answer option number A हो जाएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आपका ज़्यादा टाइम ना लगे, ऑप्शन आपके सामने आप कमेंट करिए, मैं आपसे पूछूंगा भी, हर एक दस मीनिंग पे आपसे पूछूंगा, आप बताइएगा। To be in a fix air force की पेपर में पूछी हुई है, मैंने आपको प्रीवियस टाइम के एग्जाम के क्वेश्चन टेलीग्राम पे फॉरवर्ड किए हैं, ये देख सकते हो Telegram Channel Online Education के नाम पे। और यहाँ पे देख सकते हो बारह जुलाई थर्ड शिफ्ट के। ऐसे ही ऊपर चलेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे चौदह जुलाई फर्स्ट शिफ्ट के। ऐसे ही मैं यहाँ पे हर धीरे धीरे करके हर एक शिफ्ट के क्वेश्चन आप सभी के लिए फाइंड आउट करके शेयर कर रहा हूँ, तो आप इस सीरीज का पार्ट बन सकते हो एंड शामिल हो सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं आगे तो to be in a fix, to be in a fix third का राइट आंसर क्या हो जाएगा? टू बी इन परप्लेक्सिटी, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next to get into hot water मतलब गर्म पानी में फंस जाना। टू गेट इन टू ट्रबल परेशानी में पड़ जाना, सेम मीनिंग ही तो निकल रहा है। और भी ऑप्शन हैं, to be in a confuse state of mind, confuse होना, ठीक है। उसका to be so impatient as to take bath with hot before it getting cold, मतलब कि लाइक धैर्य ना होना, जब कोई पानी है मतलब नहा लेना वो जब तक वो ठंडा ना हो जाए, ठीक है, उससे पहले। तो ये मैंने आपको बोला ना, कुछ जिनको नहीं पता होगा वो इसके बारे में सोचेंगे, लेकिन जिनको पता होगा वो ये वाला क्लिक करेंगे, क्योंकि जो रियल मीनिंग होता है वो आपको समझ में आ जाता है। जैसे हिंदी पे मुहावरे पढ़ते हो तो बिल्कुल सेम टू सेम इंग्लिश में भी वही चीज़ होती है।
To throw dust into one eyes, किसी की आंखों में धूल झोंकना जिसे आप बोलते हो। सो फाइव का राइट आंसर क्या होगा? अब इसका तो आपको लर्निंग होना होगा, इससे समझना। To put, put sand into eyes, देखो यहाँ पे आया to put sand into eyes, same to same आ गया कि आंखों में धूल झोंकना, ये नहीं होगा। तो किसी की आंखों में धूल झोंकना मतलब कि धूल झोंकना मतलब उसे धोखा देना, तो आप बोलेंगे टू डिसीव करना, टू डिसीव करना, ना कि to put sand into eyes. अब जो इसका मतलब सैंड जानता होगा तुरंत लगाएगा आंखों में धूल झोंकना, यहाँ पे भी सेम टू सेम है, आइज आइज आ रहा है, ऐसा करके यहाँ पे ये वाला लगा देते हैं, लेकिन आपका गलत हो जाएगा। री सी नंबर बिल्कुल राइट था, ठीक है। टू बीट द एयर, हवा को भी मतलब बीट कर देना, ऐसा बोला गया आपसे। टू मेक यूजलेस एफर्ट, अब बताओ हवा को कौन बीट करेगा बताओ? तो यूजलेस एफर्ट करना मतलब उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो जैसे कि तारे गिनना। आगे to smell a rat, to smell a rat seven का, तो स्मेल अ रैट लाइक कोई ऐसी चीज़ जो स्मेल रैट की तरह स्मेल करे, कोई सस्पेक्ट होता है ना, कोई मतलब जैसे बोल सकते हो सस्पेक्ट, सस्पेंस टाइप में बोल सकते हो, suspense word. To smell a bad thing ये गलत हो जाएगा। टू मिस मिसअंडरस्टैंड गलत हो जाएगा। टू सी हिडन मीनिंग ये भी गलत। To suspect a trick, to suspect a trick बिल्कुल राइट हो जाएगा। सेवन का भी आपका भी राइट होगा। फिफ्टी क्वेश्चन है, आप अपना स्कोर जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। To fight tooth and nail, to fight tooth and nail, ठीक है। तो मतलब पूरे जोश से काम करना, पूरे जोश से काम करना जैसे बोलते हैं। तो making every possible effort to win, बिल्कुल यही हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल making every possible effort to win मतलब अपना पूरा प्रयास करना जीतने के लिए, भरसक प्रयास करना जिसे बोलते हैं possible effort to win. Next की ओर यहाँ पे बढ़ते हैं। एक चीज़ अपन कर देते हैं, किसी का अगर कॉल आ गया तो हम क्या करेंगे, तो इसके लिए अपन सॉल्यूशन कर दिया, कम कर दिया। Gift of the gab, gift of the gab ये काफ़ी मीनिंग इंपॉर्टेंट है। स्पीकिंग टैलेंट फॉर स्पीकिंग, बोलने का talent, to take the gift, to win a prize, to be lucky, तो टैलेंट फॉर स्पीकिंग इसका होता है, ठीक है। स्पीकिंग, स्पीकिंग करने के लिए टैलेंट, कुछ तो बोल ही नहीं पाते। To give the devils his due, to give the devil his due, ten number. So इसका राइट आंसर क्या होगा? To invite the devil, to give credit even to a notorious person, give the devil his due, तो uh, किसी नोटोरियस पर्सन को, कुख्यात आदमी जिसे फेमस बोल सकते हो, ठीक है, अपोजिट हो जाता है। To give credit even to a notorious person, so B number बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। वैसे मेरा सभी के लिए एक ही सजेशन रहेगा कि अब रिवीजन का टाइम है, रिवीजन करिए, लेकिन जिनका पेपर चौबीस पच्चीस को है वो तो बिल्कुल ताबड़तोड़ रिवीजन करिए, इसे आप स्किप कर दीजिए। लेकिन जिनका पेपर छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस या सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस को है वो अभी ऑनलाइन मॉक लगा सकते हैं। उनके लिए यहाँ पे ऑनलाइन मॉक परीक्षा पे अवेलेबल है, एग्जाम रिलेवेंट है, आप जाके लगा के प्रैक्टिस करके देख सकते हो। जरूरी नहीं, अगर आपका मन नहीं है तो आप फ्री वाले ही मॉक लगा के देख लीजिए, जो एक एक दो दो मॉक टेस्ट अवेलेबल आप उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए। और फिफ्टीन टेस्ट अगर डेली दो दो लगाओगे, अगर आपके पास सत्ताईस अट्ठाईस को पेपर है तो छः सात दिन का समय है, तो आप आराम से दो दो मॉक टेस्ट भी लगाओगे तो आराम से जाके आप इजीली कवर कर पाओगे, ठीक है, सारे के सारे तो कर सकते हो। बाई करते समय कोड का ऑप्शन आएगा, ONLINED50 का यूज कर लीजिएगा, फिफ्टी परसेंट की छूट मिल जाएगी। कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में आस्क कर लीजिएगा। आप ओल्ड वाले बाई कर लो, वन टू फाइव रुपीज़ में ही मिल जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, to have a jaundiced eye, ठीक है, to have a jaundiced eye, तो इलेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, टू बी प्रिजुडाइज्ड, ठीक है, टू बी प्रिजुडाइज्ड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट मीनिंग की ओर, लायन शेयर। लायन शेयर मतलब होता है मेजर शेयर, मतलब बड़ा हिस्सा। तो ट्वेल्व का राइट आंसर आप सभी के सामने लिखा हुआ है, मेजर पार्ट, बड़ा भाग। आगे to eat a humble pie, ठीक है, to eat a humble pie thirty number, किसी से क्षमा याचना करना, to have to apologise, to have to apologise, तो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा थर्टीन का A. Fourteen number a rising star, a rising star fourteen number क्या होगा इसका राइट आंसर? आ, किसी को मतलब राइजिंग स्टार बोलते हैं, स्टार, नया नया स्टार, ट्विटर जब एक टाइम पे वो टिकटॉक था, डेली स्टार बनते थे, तो ऐसे वाला। तो कम इन टू प्रोमिनेंस, प्रोमिनेंस का मतलब होता है यहाँ पे, यही बिल्कुल राइट हो जाएगा ए नंबर। प्रोमिनेंस मतलब होता है फेमस टाइप जिसे आप बोलोगे। सो फोर्टीन का right answer option number A. आगे बढ़ते हैं fifteen, to be in a deep water, deep water में होना, ठीक है। तो to be in a financial difficulty, मतलब डीप वाटर में अगर कोई होगा, गहरे पानी में कोई होगा, तो किसी न किसी, अब आप गहरे पानी में हो तो आपके सामने कुछ ना कुछ तो दिक्कतें होंगी भाई, निकलना आपका मेन मकसद होगा ना, ठीक है, तो वही है। तो to be in a financial difficulties मतलब किसी फाइनेंशियल डिफिकल्टी में आप हो, वो बात। आगे बढ़ते हैं, to hit below the belt, to hit below the belt sixteen number, तो, अ, किसी से आर्ग्यू करना अनफेयरली, बिना मतलब के, to hit below the belt, un, to argue unfairly, इसका राइट मीनिंग हो जाएगा। सिक्सटीन का right answer option number B था। नेक्स्ट है to be hard to please, ये पूछा हुआ क्वेश्चन एयरफोर्स के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक मीनिंग अभी फास्टिडियस आएगा, वो भी पूछा हुआ है, ये भी पूछा हुआ है। तो to be hard to please इसका क्या हो जाएगा, सेवनटीन नंबर, अ, का बी डिफिकल्ट टू प्लीज, ठीक है, डिफिकल्ट टू प्लीज। आगे कास्टिंग वोट, कास्टिंग वोट का मतलब होता है जो लास्ट मतलब कास्ट किया जाए, जिसे हम बोल सकते हैं deciding vote, vote deciding vote इसका मतलब होता है। An iron hand, nineteen number, an iron hand, तो क्या बोलते हैं एन आयरन हैंड का मतलब? आप सभी इसका आंसर मुझे कमेंट में बताइए। मैंने दस पे बोला तभी उन्नीसवां आपसे पूछा है। एन आयरन हैंड का a control lovely, a hand made of iron, powerful hand to control severely. What will be the right answer, tell me in a comment section guys if you know, otherwise कोई बात नहीं। आगे बढ़ते हैं, हॉट वाटर का मतलब क्या होता है? हॉट वाटर ट्वेंटी नंबर, फिर से एक अच्छा क्वेश्चन है। हॉट वाटर का मतलब किसी परेशानी में फंस जाना, गर्म पानी परेशानी में फंस जाना तो ट्रबल होता है। A vexed question, a vexed question twenty one number most important question कि एक, अ, अनसॉल्व डिस्प्यूट, एक डिस्प्यूट ऐसी जिसे अनसॉल्व ना किया जाए, अनसॉल्व मतलब जो सॉल्व नहीं हुई है, ऐसा नहीं बोला गया कि जिसे सॉल्व ना किया, बोला जाता है वेक्स्ड क्वेश्चन का अनसॉल्व डिस्प्यूट। आगे An apple of discord बहुत बार मतलब बहुत बार एग्जाम में आई नेवी एयरफोर्स के, आप कोई भी प्रैक्टिस सेट लगाओगे ना हमेशा ये वाली मीनिंग मिलेगी an apple of discord. 22 number, इसका राइट क्या हो जाएगा? A subject of quarrel. An apple of discord का मतलब क्या होता है? A subject of quarrel. Next बढ़ते हैं, bed of thorns. Bed of thorns कांटों की सेज, जिसे बेड ऑफ रोजेस तो सुना होगा, फूलों की सेज, यहाँ पे बेड ऑफ थॉर्न्स बोल दिया। ट्वेंटी थर्ड नंबर पे कोई बात नहीं, आप तुरंत बोलोगे अनप्लीजेंट सिचुएशन। अब प्लीजेंट सिचुएशन, प्लीजेंट की तो बात ही नहीं हो रही है हमें सामने, अनप्लीजेंट सिचुएशन, अनप्लीजेंट सिचुएशन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की कम अक्रॉस का मतलब क्या होता है? To meet a person, to meet by chance होता है, टू कम बाई रोड नहीं, understand clear, to talk to a person, to meet a person, यही हो जाएगा। मीट बाई चांस होता है, किसी से मतलब सौभाग्य बस मिल जाना। ये ट्वेंटी फोर का बी। अगला फेस द म्यूजिक, म्यूजिक को फेस करना, एक्सेप्ट द पनिशमेंट मैंने पढ़ा था कभी, तो अनप्लीजेंट सिचुएशन 25 नंबर, अनप्लीजेंट सिचुएशन बिल्कुल accept the punishment, to face the music, unpleasant situation, situation जो आपको प्लीजेंट ना लगे, मीन्स आपको भाए ना, वो बोलते हैं unpleasant situation. At arm's length, at arm's length इसका मतलब होता है एक दूरी बनाए रखना, ठीक है। एट आर्म्स लेंथ का मतलब होता है दूरी बनाए रखना, दूरी मेंटेन रखना, एट अ डिस्टेंस जिसे आप बोलते हैं। एट डैगर्स ड्रॉन का मतलब होता है घोर शत्रुता, बहुत बार एग्जाम में और मॉक टेस्ट में ये वाली मीनिंग भी आपको देखने को मिलेगी। एट डैगर्स ड्रॉन का मतलब क्या होता है? To be puzzled. 27 का क्या हो जाएगा? आ, नहीं, टू बी पजल्ड क्यों होगा? एट डैगर्स ड्रॉन घोर शत्रुता होता है ना, एट इनिमिटी होगा, सी नंबर, एट इनिमिटी होगा, सी नंबर। आइए बैग एंड बैगेज सभी जानते हो, बोरिया बिस्तर, with all one's belonging. Bed of roses फूलों के सेज होता है, आ, तो क्या हो जाएगा 29 का? D number, full of joys. By leaps and bounds ये बोलते हैं नहीं हम, आ, उसकी जो मतलब दिन दुगना रात चौगुनी वही होता है, दिन दुगना रात चौगुनी उसकी लाइक वो हो रही है, क्या बोलते हैं, उन्नति, उन्नति, ठीक है। तो आप बोलेंगे वेरी फास्ट बोल देंगे 30 का वेरी फास्ट। ए ब्लैक शिप बदनाम व्यक्ति होता है जिसे आप कलंक बोलते हो, ब्लॉट बोलते हो, ठीक है, बोलते हैं ना भाई यार तुम तो, भाई नहीं सॉरी गलत हो गया भैया नहीं, आ, क्या बोलेंगे, वो आदमी अपनी सोसाइटी के नाम पे ब्लॉट है, डब्बा है, वही वाला ब्लैक शिप होता है, ठीक है। तो 31 का राइट आंसर सी हो जाएगा, स्कॉन्ड्रल का मीनिंग वही होता है। वाइट एलिफेंट अभी S S C C H S L के एग्जाम में आई थी मीनिंग ये वाली, मैंने उस पर शेयर किया था टेलीग्राम पे क्वेश्चन, उसी में मीनिंग थी। वाइट एलिफेंट का मतलब होता है मैगी देख रेख करना, तो एलिफेंट ऑफ थाईलैंड ऐसा होगा नहीं, कुछ जिनको नहीं पता होगा वो ये भी लगा देंगे कि वाइट एलिफेंट तो थाईलैंड में पाए जाते हैं, लगाओ, जीके थोड़ी कर रहे हो। In disguise, snobbish person, burdensome position, तो 32 का क्या हो जाएगा राइट आंसर? 32 का बी नंबर हो जाएगा, मतलब अच्छी सा, मतलब महँगी देख रेख होता है, तो बी नंबर बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next beat a retreat, beat a retreat 33 number का राइट आंसर क्या होगा? 33 का बीट अ रिट्रीट, To retire before the enemy thirty three का राइट आंसर क्या होगा? ए नंबर हो जाएगा to retire before the enemy retire होना बिफोर द एनेमी दुश्मन से पहले। आगे बढ़ते हैं। काल स्पेड स्पेड बिल्कुल क्लियर कर देना। Call spade spade to speak very plain क्या लिखा है? Plainly to to be outspoken cordially speak diplomatically diplomatically तो होगा नहीं। कॉर्डियली थर्टी फोर नंबर मैंने आपको बोला ना काल स्पेड स्पेड का मतलब होता है क्लियर बोल देना। To speak very plainly D number clear बोल देना। आगे। बाई हुक और क्रुक बहुत फ़ेमस है। मतलब you have to crack the exam by hook और बाई क्रुक मतलब किसी ना किसी तरह पेपर क्रैक करना है और बस, मुझे नहीं मतलब। तो क्या हो जाएगा? For your by fair means thirty five का क्या होगा? थर्टी फाइव का बी नंबर हो जाएगा। क्या बोलते हैं? बाई फेयर और फॉल मीन्स मतलब कैसे भी करो पेपर क्रैक होना चाहिए। कुछ लोगों के पापा बोलते हैं ना, ऐसे, कुछ लोग, वो कैसे भी करो पेपर निकलना चाहिए। वैसे मेरे पापा ऐसे नहीं बोलते। चलो। क्रोकोडाइल टीयर्स क्या होता है? घड़ियालू, घड़ियाली आँसू घड़ियाली आँसू मतलब दिखावटी जिसे आप बोलोगे तो क्या हो जाएगा आपका? थर्टी सिक्स नंबर इनसिंसियर सारो मतलब दिखावटी आँसू जिसे आप बोल सकते हो। बीट अबाउट द बुश का मतलब होता है पहलियाँ बुझाना। ऐसा बोलते हैं इंग्लिश में बोलता है मतलब don't beat about the bush come to the main come to the main point main बात में आओ इधर उधर की बातें मत करो। बीट अबाउट द बुश मतलब पहलियाँ मत बुझाओ। तो इसका क्या हो जाएगा? Thirty seven number make clear to be ignored sincerely approach a subject slowly thirty seven number यही हो जाएगा किसी सब्जेक्ट को धीरे धीरे से बताना, इधर उधर की बातें घुमा फिरा के, अरे भाई आज ऐसा हुआ और फिर हम स्कूल गए तो बात अब पलट दिया आपने तुरंत। तो उसे लगेगा ऐसा हुआ के बाद बताओ कैसा हुआ, ठीक है, ऐसा। या फिर भाई आ जाओ, वो आपको पूछ रहा था, उसके बाद फिर आप आ, कौन पूछ रहा था, फिर उसने अरे हटाओ भाई, तो यहाँ यहाँ आता है। फिर आप बोले डोंट बीट अबाउट द भाई, come to the main point. Born with a silver spoon मतलब धनाढ्य परिवार में जन्म लेना, तो बॉर्न ऑफ वेल्थी हो जाएगा। थर्टी एट का यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट है थर्टी नाइन, ब्लो वंस ट्रम्प मतलब खुद के लायक, खुद की वीरता के लायक गुणगान करना, मतलब खुद के बारे वीरता के बारे में बताना। थर्टी नाइन नंबर हो जाएगा। सो क्या हो जाएगा? प्रेस वन सेल्फ लाउडली, खुद के बारे में लाइक बिल्कुल तेजी तेजी से बिल्कुल हाँ कि हाँ ऐसा मैंने ऐसा किया। Okay, A burning question, important question, and old important issue, life uh, imprisonment at present a matter hotly discussed in public. So क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर फोर्टी का, फोर्टी का right answer option number C हो जाएगा, a matter hotly discussed in public. Forty का right answer option number C. Next है चिकन हार्टेड, डरपोक आदमी होता है चिकन हार्टेड, ठीक है। चिकन हार्टेड क्या होता है? डरपोक आदमी होता है। फोर्टी वन का राइट आंसर क्या होगा? फोर्टी वन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा, cowardly. Eat a humble pie, eat a humble pie. Forty two number, forty two number. तो क्या होता है मतलब कि नम्रता विनम्रता को स्वीकार करना, मतलब विनम्र व्यक्ति बोलते हैं, जैसे टू फेस ह्यूमिलेशन और eat greedily, feel hungry, to face jubilation. तो टू फेस ह्यूमिलेशन, ह्यूमिलेशन का मतलब भी वही होता है। आगे मतलब हैंड एंड ग्लो, ह्यूमिलेशन उदारता होता है ना, यही काइंड वर्ड सुना होगा, वही सेम मीनिंग हो जाता है।
हैंड एंड ग्लोव होता है घनिष्ठ मित्रता, very beautiful pass time on a very intimate terms, very reserved. 43 का राइट आंसर क्या होगा? मैंने आ, तो on a very intimate, intimate मतलब घनिष्ठता होती है, टर्म्स तो बस हो जाएगा उन घनिष्ठ टर्म्स में, लाइक जो टर्म्स हैं वो बिल्कुल काफ़ी घनिष्ठ टाइप ऐसे बोल सकते हो, तो बिल्कुल राइट यही हो जाएगा। हिट बिलो द बेल्ट कुछ ऊपर मैंने कराया था, hit below the belt 44 number कुछ ऊपर पहले कराया था ना अभी, क्या था? टू एक्ट अनफेयरली, किसी भी तरह से मतलब वो अनफेयरली काम करना। Fish out of water, fish out of water, fish है बाहर, out of water, in a wrong place, in a wrong place, जबकि फिश को कहाँ पे होना चाहिए? वाटर पे होना चाहिए ना, आउट ऑफ वाटर बोलते हैं, इन अ रॉन्ग प्लेस, आप रॉन्ग प्लेस पे हो। 45 का क्या हो जाएगा? बी नंबर। आगे hit the nail on the head, hit nail on the head मतलब नेल को हेड पे हिट करना, उसे क्या बोलेंगे? 46 नंबर क्या बोलोगे आप? तो to make tidy meet by chance, ये तो मीट बाई चांस कैसे होगा? टू कम अप विथ होता है meet by chance, to come up with होता है टू डू रॉन्ग थिंग्स, गलत चीज़ें करना। Hit the nail on the head मतलब नेल को हिट करना हेड पे, to the to do the right things, सही चीज़ों को करना। टूथ एंड नेल का मतलब होता है जोश से काम करना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा 47 नंबर का विथ अटमोस्ट एफर्ट, मतलब फुल जोश के साथ में पूरे जितना मतलब एफर्ट है डाल देना। स्क्वायरल डील बताइएगा, स्क्वायरल डील बताइएगा, दो ही तो पूछे, एक उन्नीस नंबर पूछा है, फोर्टी एट नंबर पूछा, तो पूछने पाँच थे। A fair feather friend, a fair feather, a fair क्या था वहाँ पे, ए फेयर वेदर फ्रेंड, सुख का साथी होता है, ठीक है। तो 49 का क्या हो जाएगा? A friend who falls once in a trouble, a friend who falls once in a trouble, जो परेशानी में भी साथ दे, ठीक है। आगे एट सिक्स एंड सेवन, तो तितर बितर होना, तितर बितर होना क्या हो जाएगा? कॉन्स्टेंटली मूविंग, इधर उधर भगते रहना, इधर उधर भगते रहना, ऐसे ऐसे मतलब ऐसे कोई कोचिंग जा रहा है एक जगह पे नहीं पढ़ना, बीस जगह पे भागना, वही बात। एप्पल पाई ऑर्डर, सुव्यवस्थित करना, तो be deeply moved by, grabbed with, perfectly neat and tidy, beautiful decorated. 51 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? C number, perfect neat and tidy, perfect neat and tidy. Okay, next 52, to die in harness पूछा जाता है इडियम, यहाँ पे देखो डाई इन हार्नेस हो जाता है, डाई इन हार्नेस कर्तव्य का पालन करते हुए शहीद हो जाना इसे बोला जाता है। तो देखो यहाँ पे फिफ्टी टू का right answer option number to die while on a post, post पे जब थे तो आप डाई हो जाते हो, ठीक है। डाई के बाद ये याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, उसमें फिक्स प्रीपोजिशन में भी आ जाता है, ये ये होता ही है मतलब फ्रेजेस वाले में, to die in idiom and phrases में। हाँ जी, in the same boat fifty three number, in the same boat तो मतलब कठिनाई में होना ऐसा बोल सकते हैं, इन, इन आइडेंटिकल सर्कमस्टेंसेस, ठीक है, आइडेंटिकल सर्कमस्टेंसेस में होना। तो ये थे कुछ मैंने 53 यहाँ पे करा दिए, तेज़ी से काफ़ी कराए हैं यहाँ पे, लेकिन जानबूझ के मैंने तेज़ी से कराए हैं कि आपका ज़्यादा टाइम ना लगे और एक क्विक रिवीजन हो जाए आपका। तो आपका कितना स्कोर रहा 53 में, आप मुझे कमेंट में बताइए, और दो जो मैंने पूछे वो ज़रूर शेयर करिएगा। बाकी वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर करिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो सब्सक्राइब करिए। बाकी और क्या बताएं, जय हिंद।